दोस्तों indian missile Series के तीसरे वीडियो में आप लोगों को हाल ही में ही भारत के द्वारा टेस्ट किया गया surface-to-air missile मतलब VL-SRSAM के बारे में बताऊंगा। VL-SRSAM मतलब vertical launch short range surface to air missile. और दोस्तों ये भी एक quick reaction surface to air missile है, मतलब इसका reaction टाइम काफी कम है। Defence research and development organisation की तरफ से डेवलप किए जाने वाले ये मिसाइल को असल में एयरफोर्स के astra missile के ही लैंड बेस्ड वर्जन के रूप में देखा जा रहा है। फिलहाल दोस्तों मिसाइलों के डेवलपमेंट नेवी के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया गया है और बताया जा रहा है कि इन मिसाइलों का इस्तेमाल करके नेवी के जहाजों से पुराने surface-to-air missile मतलब Barak 1 मिसाइलों को रिप्लेस किया जाएगा। जबकि इसके अलावा एयरफोर्स के बेड़े में भी इन मिसाइलों को as a short range air defence के सिस्टम के रूप में भी भविष्य में शामिल किया जा सकता है। Quick reaction surface to air missile को अगर देखा जाए तो ये टेक्नोलॉजिकली काफी आगे के पीढ़ी के मिसाइल है और रिपोर्ट के मुताबिक इसमें mid course internal guidance system को इस्तेमाल किया गया है, जो कि एक fibre optics guided gyroscopic system होगा। इसके अलावा इसमें active radar homing system का भी इस्तेमाल किया गया है जो terminal फेज में काम कर सकता है। मिसाइल को ऐसे बनाया गया है कि ये लॉक ऑन बिफोर और लॉक ऑन आफ्टर दोनों मोड में ही काम कर सकता है और इसे मिड कोर्स अपग्रेड भी किया जा सकता है, मतलब फ्लाइट के मध्य स्थिति में मिसाइल के टारगेट को चेंज किया जा सकता है और ये सब कुछ datalink के थ्रू होगा। दोस्तों vertical launch short range air surface to air missile असल में इसी साल फरवरी महीने के 22 तारीख के दिन पहली बार परीक्षण हुआ, जबकि इसका दूसरा परीक्षण कुछ दिन पहले ही मतलब 7 दिसंबर 2021 के दिन हुआ। दोनों ही परीक्षण सफल रहा और दोनों परीक्षण में ही 100% एक्यूरेसी के साथ मिसाइल ने अपने टारगेट को हिट भी किया। रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल मिसाइलों के डेवलपमेंट का फेज लगभग आखिरी में है और संभावित नेक्स्ट ईयर तक मिसाइलों को सर्विस में भी लाया जाए। मिसाइलों के डेवलपमेंट का काम DRDO जहां पे कर रहा है तो वहीं पे इसका मैन्युफैक्चरिंग का काम भारत डायनामिक लिमिटेड की तरफ से किया जाएगा। और दोस्तों ये जो मिसाइल है इसका रेंज करीबन 40 से 50 किलोमीटर तक होगा, जबकि इसका फ्लाइट ऑल्टीट्यूड मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता करीबन 15 किलोमीटर तक होगा और इसके जो रफ्तार है वो करीबन मार्क 4.5 मतलब ध्वनि के रफ्तार से करीबन 4.5 गुना अधिक होगा। और ये भी बताया जा रहा है कि DRDO की तरफ से फिलहाल इन मिसाइलों को मैन्युफैक्चर करने के लिए प्राइवेट कंपनियों के साथ भी बड़े समझौते के तहत आगे बढ़ाया जा सकता है ताकि आत्मनिर्भर भारत जैसे संकल्प को आगे बढ़ाया जाए। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।